हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक तो मैं चैनल लव एट रेट सिंग्सर मैं आपके साथ छोड़ी छोड़ी स्टोरी पैराग्राफ और ऐसे सेर करता रहता हूं जिसे हम बहुत सारे न्यू वर्स सीखते हैं और अपनी वॉकाइबलरी को इंप्रूफ करते हैं साथ ही साथ जो ग् रोवर्त वाश ट्राइंग तो जांज दू पर राव व्यक्ति वाज यानि था प्रॉइंग ट्राइक कर रहा था वाज के साथ भर्याव का फोर्थ फोर्म लगा है आई-एंजी फोप यानि वाज ट्राइंग तूब तूभराएंग अपने घर को अपने इस घर को बेचना चाह रहा था उसने वाल से एक ब्रिक निकाला अपने घर के दिवाल से एक ब्रिक निकाला उसकी पतनी अंगरली यानि गुस्य से उससे पूछी यानि उसमें प्रस्ण पूछा – तुम्हें ऐसा क्यों किया? Robert replied, Robert ने जवाब दिया, you are foolish, foolish का मतलब होता है, मूर्ख, तुम मूर्ख हो, you don't know anything, तुम्हे कुछ भी पता नहीं है, यानि Robert ने जवाब दिया अपनी पत्नी को, कि तुम बेकूफ हो, foolish हो, तुम्हे कुछ भी पता नहीं है, I know, मैं जानता हूँ, why I am failing again and again in selling my house, मैं क्यों fail य वो बार-बार क्यों हार रहा था, इसके बारे मैं उसे पता चल गया है, कि मैं बार-बार क्यों हार रहा हूँ, again and again का मतलब होता है, बार-बार, in selling my house, मैं अपने घर को बेचने में, असफ़ल क्यों हो रहा हूँ, ये मेरे को पता चल गया है, I have never shown its sample to anyone, मैंने कभी भी इसक simple किसी को नहीं दिखाया, he was just trying to sell his house by showing the sample, so let's see what is going to happen of this story, now I have got a customer, अब मेरे पास एक customer है, यानि उसका कहने कार्थ है, कि उसने कभी भी never का मतलब होता है, कभी नहीं, Sean दिखाया था its sample, इसके sample को to anyone, जैसे कोई समान बेचा जाता है, तो उसके samples को दिखाया जाता है, उसे लगा कि इसके samples को दिखा करके हम घर को बेच सकते हैं, now I have got a customer, मेरे पास एक customer है, I have promised him, promised यानि वचन देना, मैंने उसे वचन दिया है, to this brisk as a sample of our house, यानि ये bricks जो है, होगा, वो sample होगा, इस घर का, his wife held her head at the foolishness of her husband, उसकी wife ने held यानि रखना, her hand, यानि अपने सर पे हाथ रख करके, कभी कभी जब बहुत ज़्यादा किसी के बेकूफी पर लोग देखते हैं, तो अपने सर पे हाथ रख के करते हैं, कैसा बेकूफ है, so her wife did the same thing, उसने held रख कि और किसके उपर, foolishness of her husband, अपने husband के मुर्खता भरी बातों को सुन करके, उसकी पतनी ने सर पकड लिया, this was the story, I hope so, you have learned a lot of word, meaning through this story, and you, so if you like the video, please do subscribe, and hit the bell button for more updates, thanks for watching, झाल